कि वेल्कम फ्रेंट्स और अंडर बेसे समयाव का फिर से आवदिक स्वागते हैं जी एनवी क्लास 9 के लिए इससे पहले एक क्लास शुरू हो चुकी थी और तो यह हमारे दूसरी क्लास है चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं इससे पहले हमने क्लास में कहा था सिंपल इंट्रेस्ट के बारे में बात कर रहे थे सिंपल इंट्रेस्ट साधारन ब्याज का फॉर्मूला मैंने आवको बताया था पी टी आर ओवर हंड्रेड मतलब की यह सिंपल इंट्रेस्ट का फॉर्मूला है साधारन ब्याज का पी माने मूल्धन यानि इसको हम कहते हैं प्रिंसिपल यानि जो रासी हमने उनको दी थी वो मूल्धन इंट्व टी माने टाइम यानि की समय इंट्व रेट रेट माने क्या दर थी उनकी तो वो रेट यहां पर होगी दर बटा सो तो सो लिखना ही हमें अब क्या करना है इसमें हमने एक पश्ण किया था एक और पश्ण आजगा कर लेते हैं कि किसी का मूल्धन है कि 25 रुपे और उसने पांच पर्सेंट की ब्यास से पांच परसेंट यह मासिक हैं हर महिने पांच परसेंट का ब्यास होगा वो विद उसने 6 मेनों के लिए किसी को पैसे दिए अब इसका में ब्याद निकालना है कि कितने रुपए वो उसके बाद उसको देखा या पर उसका ब्याद कितना होगा तो देखिए दोस्तों पी टी आर पचीशो इंटू क्या रेट थी उसकी क्या वक्त था तो 6 मेने इंटू 5 परसेंट की व्याद से दिया है और 100 जीरो से दो जीरो कट गए पचीश पंजे एक्सों पचीश इंटू 6 जब उसको दिये थे यहने कि जब उसके मेने हों गए तब उसको तीस सो पचास रुपे शुपूर्ट करेगा वापस देगा इसमें भी अगर हम बात करें तो कई परकार की यह सी कर्णिशन आती है मैंने आपको कहा था कि जब हम बात करते हैं रेट की मैन इंपोर्टेंट है रेट एन मैन इंपोर्टेंट है टाइम यानि क्या समय अगर रेट मंथली है तो समय भी हमें मंथली लिखना पड़ेगा पर एक पस्टन है कि किसी व्यक्ति ने किसी और व्यक्ति को दो हजार रुपे साथ प्रतिसत प्रति वर्स की रेट से पैसे दीए यहां पर नासिक नहीं है वर्स है अरली एक वर्स का साथ परसंट की दर से पैसे दीए और उसने पैसे दीए करीब साथ महिनों के लिए 7 MONTHS अब बताएए कि 7 महीनों के बाद वो उसे कितने पैसे लेगा इस प्रकार के पस्टने में क्या करना है या तो रेट जो है उसको महीने में चैंज कर दू और या जो महीने है इनको वर्सों में चैंज कर दू इस प्रकार के प्रसंट आपके आएंगे यह पका है इस प्रकार के पूस्ट न आएंगे तो आपको क्या करना है सबसे पहले हम रेट को ही को मन्त में च्पल लेते हैं महीनों में च्पल बारा है सब अज्च करते हैं तो देखे आपको क्या करना है एक सिंपल सा करना है साथ बटा बारा यानिकि एक वर्ष में बारा महिने होते हैं तो बारा का भाग देदेंगे यह हमारा आगी रेट अब मैं वही फॉर्मूला लगाना है पीटी आर भाई हंड्रेड तो पीटी टीम आने जो वर्ष कितना स्व में दिया है तो वह साथ महिने हैं और जो कि देट हैं हमारी यह होगी महिने की तो साथ बटा बारा बटा हो गया सो 真的 हो गए है बारा क अगर बात करें 6 आ गया 20 दस हो गया 25 हो गया अब हम सातों साते 69 50 इंटू 5 बटा हो गया 3 अगर हम बात करें इसको शॉल करने की 45 45 का 5 उपर लगे 4 520 और 4 24 बटा 3 अब अगर इसको आगे शॉल करना चाहो तो आप कर सकते हो आट यह 24 और 3 एकं 3.2 6 एक्यासी पॉइंट 6 रुपे उसका ब्याज होगा कितने महीनों का 7 महीनों का अब देखिए इसी परस्णों को हम इस प्रकार से करते हैं सॉल की जो रेट है उसको थम वर्स में रहने देते हैं लेकिन जो 7 महीने दिये थे उनको हम वर्स में क्या करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा साथ बटा बारा ही करना पड़ेगा सेम चीज़ आपको या तो इसको इसमें प्रकार से अब हम आगे अगर आपको और ले लेता हूँ और अगर अभी तक भी समझ नहीं आया हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में सकते हैं हमारा वाट्सप से हमसे जुड़ सकते हैं और हमसे पूछ सकते हैं मैं यह पस्क्राइब आपको वापस समझा दूंगा तो next जो हमारा है हम बात कर रहे थे compound interest की चक्रवरती ब्याज चक्रवरती ब्याज क्या है चक्रवरती ब्याज होता है ब्याज का भी ब्याज इंट्रेस्ट औफ इंट्रेस्ट यानि कि जब मैंने किसी को पैसे दिये छे महिने के लिए तो मैं उसको कह दूंगा कि तेरा हर महिने जितना ब्याज हुआ जैनि कि जैसे मैंने उसको आज पैसे दिये एक महिना होते ही मैंने उसको कहा कि एक महिने के तेरा इतना रुपय हो या ब्याज ये ब्याज तो मेरे को दे अगर वो ब्याज हमें ना दे तो जितने पैसे हमने दिये थे प्लस उसका जितना ब्याज हुआ उसके नेक्ष्ट मंत में उसका भी होगा ब्याज उसके बाद उसका भी ब्याज उसका भी ब्याज ऐसे ऐसे ब्याज ब्याज लगता जा जो शॉता है यह ले इनकी यानी की वॉर्सी की पूरा एक साल और राफ अरली मल्व रही के तर lounge रोगण का होता है ऑग होदा है कि क्षाटर अर्ली क्षाटर अर्ली जो होता है वो होता है चोथा ही भाग 24 होता है यूद लिया जाते और एक होता है monthly यानि कि हर महीने जितना ब्यास बना उसका ब्यास लिया जाएगा अब मैं आपको समझाता हूँ एक किस प्रकासे काम करते हैं इसके रूल इसके फॉर्मूले सबसे पहले अगर मैं बात करूँ सबोज मैंने किसी आदमी को 2000 रुपे दी है rate मैंने इसको कह दी एक पॉइंट 5 परतिसद पर मंत हैने कि हर मैंने उसकी rate एक 8 5% की अगर उसको थुड़ा अगरा आपको समझाना चाहूं तो मैं आप 2% ले लता ह I कि 2% पर मंद तेरे को ब्याज तेरा होगा और मैंने उसको पैसे दिये एक साल के लिए वन एयर एक साल तो अब क्या करना है आपको इसका तो चक्रवती ब्याज का सीधा स्विंपस चादरन एक चीज है वह मैं आपको आगे समझा दूंगा लेकिन चक्रवती ब्याज किस परक महीने अब सब से पहले मेंने की बात करते हैं इसने कहा दू परसेंट पर मंत का दिया है ली कि अब इसको इसमें एक चीज और देगा चक्रवती ब्याज में एक तो देखा कि कितना कितने रुपे दी है कितने रुपे दी है एक देखा कितने परसेंट क्या वह मलब ले रहा है ब्याद और किस साफ से ले रहा है कितने वर्सों तक दिया या कितने मैनों तक दिया कितने समय तक दिया उसका यह होगा उसके बाद जो होता है वो होता है कि किस प्रकार दिया यानि चक्रोती ब्याद किस आदार पर दिया जाएगा नहीं कि हर 3 मेने दिया जाएगा हर 4 मेन ले जाएगा हर 6 मेन ले जाएगा हर साल ले जाएगा किस प्रकार दिया जाएगा वो चीज जिसमें सो करने बढ़े कि सपूद इसने कहा हर महीने हर महीने आपको चक्रवति ब्याज लगेगा मंतली मंतली चक्रवति ब्याज रोटेट होता जाएगा अगरसने कहा दिया माल ओपस ने ऐसा दे लिया हम क्या करतें सब्सक्राइब में क्या होगा यह क्या हम हम्new ऊपास किया है एक महिना हैंनि हम सबसे पहले महिना का कितना मौंट होगा ओक रएगा एक एक महिना इंटु रेट जो हमार पासे दो परसेंट की वर्टा हम करेंगे सो जीरो से जीरो कैंसल हो गया और यह होगे चालीस रुपए 40 रुपए से प्लस downtra चालिसे अब हम सेकिंड मन्त की बात करते हैं तो सेकिंड में क्या होगा दो अजार चालिस इंटू एक मैना यानि कि अब हम इसके जो जो ने नेक्ट मन्त है उसकी बात कर रहे हैं इंटू दो बटा 100 अब 1010 कैंसल हो गया यह तरहें का कि यह फिल पांच आ गया पांचोंग बीस नहीं जाता है तो चालिस पॉइंट अब जो है इसके बंद जाएगा आठ चालिस पॉइंट आठ हो गया अब जो तीसरा महिना होगा उसमें क्या होगा कि दो हजार चालिस प्लस ये हो गया तो असी पॉइंट उन्ट एक इंटु दो बटा सो अब ऐसे सॉल करते जाएंगे और जो बयाद आएगए उस बयाद को जोड़ते जाएंगे और लास्ट जो बारवा मेना होगा उसका जो बयाद होगा उसको सब जोड़कर रोपे से आ कि हम shortcut में इसको ग्याद कर सके, shortcut formula यह है, compound interest का formula यह है, कि जो आपका principle है, याभी कि जो मूझदन है, उसको बार रखिए, अंदर one plus, जो उसकी rate है, उस rate में बट्टा कर दीजी, सो, और उपर कर दीजी आप, एन, आर, हैंनी कि, यह सो ने, यहां पर नहीं आएगा, सो भी आएगा, लेकिन सो कब आएगा, दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, कि अगर हाफ अर लिए, सुपोरे साल की बात कर रहे हैं हम, कि पूरे साल के इसाफ से आपके पैसे लिए जाएंगे, तो फिर यहां पर 100 आएगा, अगर यह इसने कहे दे कि हाफ अरली, तो यहां पर into two हो जाएगा, और यहां पर into two हो जाएगा, इस प्रकार से यह rate काम करेगी, और इस प्रकार से यह formula काम करेगा तो आज आपको बस इतना ही बताता हूं componentist है क्या जो इसका नियम है जो इसके formula है वो अभी आपके कि अज आज में निग दो नोव पाएंगे मेरे को थोड़ा काम है मैं डिए जा रहा हूं तो आप बस यहां तक कर ले ना की चकरवति आज किस कार काम करता है और इसमें क्या क्या होता है ऑचकी वीडियो में यहीं समका समदान हो जाएगा ओके दोस्तों बहुत बहुत सुक्रिया और अंडर बीचस आपका फिर सहादिक सागत करता